कॉंग्रिस नीता राहूल गांधी के नीतरुत में भारत जोडो यात्रा निकाली ज़ा रही है। कॉंग्रिस का ज़ंडा लेका चल रहे कारिकरताओं ने भारत जोडो नारे लगाए और देश की एकता अखंडता के लिए एक जुट होने का आवान किया। भारत जोडो यात्रा का ओदेश है कि देश से गरीबी को खत्मे किया जाए, सभी को जीने के समान अधिकार मिले और देश पिकास के पत पर आगे बड़े यह जागरुकता लाने के लिए ही भारत जोडो यात्रा निकाली जा रही है। जबलपुर से बाजित खान की रपोर्ट। जबलपुर से लेके कन्या कुमारी, महराश से लेके मिजोरामतर, भारत एक है, अकंड भारत है, कौंगर्स के हमारे संग्राम से नानियों ने हमारे पूरवजों ने लडाई लड़ी थी अंग्रेजों के किलाफ भारत की सतंता की निश्चित तोर पर, आज देश में कहीं न कहीं है कैसा महल बना है, जात, धर्म, मजब के नाम पर, अलग अलग प्रांतों के नाम पर लोगों के बीच में कुछ ऐसी ताकते काम कर रही हैं जो दुरियां पैदा करें, यह हम सब देख रहे हैं, कि बहुत सारे ऐसे मुद्दे हैं जिन पर भारत जोड़ों का मकसर यही है, कि यह जो अमीरों और गरीबों के बीच में खाई बढ़ रही है, राहुल जी शुरू से एक बात कहते थे जो अब सच में उस समय लोग नहीं मानते थे पर अब सही में पूरे देश के सामने आ रही है, कि वर्थमान की सरकार दो-चार लोगों के लिए काम कर रही है, जो लगातार बहुत पैसे वाले हैं और पैसे वाले बनते जा रहे हैं, और हमारा जो आम आदमी है वो दिन पर दिन और गरीब होता जा रहा है, भारत जोड़ों यात्रा जबलपूर में निकालना, संसका धानी में आज जिस प्रकार से युवा मुझगार घूम रहे हैं, महंगाई के करन लोग परिशान हैं, अपने स्कूल के, फीस बच्चों की नहीं भर पा रहे हैं, चूला चौका महंगा हो गया है, यही भारत जोड़ों यात्रा है, कि लोगों को तक ये संदेश जाए और लोगों का खटा होके ये संदेश, कर्मिक भावनाओं पर भड़का कर आप लोगों को और उनका दिमाग भड़का कर, अब वो समय निकल गया कि अपना स्वार्थ सीधा कर लेंगे, इसलिए भारत जोड़ो यात्रा कायोजन किया जा रहा है, हमारे सारे वरिष्ट नेताओं के मागदर्शन में, हमारे शेहर जिला कॉगनिस कमिटी के अध्यक्ष, कॉगनिस पार्टी के सारे लोग और आप देख सकते हैं कि बहुत सारे ऐसी संस्ताओं से जोड़ो हुए लोग जो है, जो कि गया राध्यतिक भी हैं, वो भी इस यात्रा में शामिल है और सबका एकी संदेश है, भारत जोड़ो और राहूल गानी के अध्यक्ष तो तुम्हें आगे बहुत